तो गाइज, फरवरी 2023 का कंटेंट खत्म और मार्च का शुरू होने वाला है और साथ में बढ़ने वाली है गर्मी भी। और गर्मी के मौसम में माहौल को और गर्म करने आ रही है ढेर सारी Movies and Series. कौन सी कौन सी, आइए बात करते हैं। वेल हेलो, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। मार्च के कंटेंट की शुरुआत 3 तारीख फ्राइडे से। दो Movies एक Series. Gulmohar, Manoj Bajpayee starrer film जो आ रही है डिज्नी प्लस Hotstar पर, जो एक प्योर फैमिली ड्रामा फिल्म होने वाली है। दूसरी मूवी है Creed 3, third part of Creed movie series, जिसमें माइकल जॉर्डन और जोनाथन मेजर आमने सामने आए हैं। वही अपना ब्लैक पैंथर से किलमोंगर वर्सेस एंटमैन से कैंग। और ये मूवी सिर्फ इंग्लिश में ही रिलीज होगी। एंड 3 तारीख को ही एक सीरीज रिलीज होने वाली है जिसका ट्रेलर मुझे अच्छा लगा, जो हमारे इंडियन हिस्ट्री पर बेस्ड होने वाली है, मुगलिया सल्तनत पर बेस्ड होने वाली है, अकबर, बीरबल, अनारकली वगैरह वगैरह। ताज डिवाइडेड बाय ब्लड, जिसकी कास्ट मुझे काफी इंटरेस्टिंग लगी। नसीरुद्दीन शाह, धर्मेंद्र सर, राहुल बोस, सुबोध भावे, अदिति राव हैदरी वगैरह वगैरह। और ये सीरीज Zee5 पर अवेलेबल हो जाएगी। अब बारी 8 मार्च की, जिस दिन होली भी है और उसी दिन रणबीर कपूर, अनुभव बस्सी, श्रद्धा कपूर की रोम कॉम मूवी Tu jhoothi mai makkar रिलीज होने वाली है थिएटर्स में। उसी दिन यानी 8 तारीख को बड़ी ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पर एक डॉक्यू सीरीज रिलीज होने वाली है Netflix पर, M H three seven zero the plane that disappeared, based on true event, जिसमें 2014 में कुआलालंपुर से बीजिंग जाने वाला पैसेंजर प्लेन हवा में ही गायब हो गया था, जिसका आज तक पता नहीं चला। स्ट्रेंज। अब बात 10 मार्च की, जिसमें पहला कंटेंट मैं देखूंगा, मैं देखूंगा वो है 65, जिसका टॉपिक मेरे को काफी इंटरेस्टिंग लगा। एक प्लेन टाइम ट्रेवल करके सीधा 65 millions years back to past चला जाता है, जहां उनका एनकाउंटर होता है डायनासोर्स और उनके ही जैसे क्रीचर से। वो व्हाट अ टॉपिक। और खुशी की बात यह है कि ये मूवी हिंदी और अदर रीजनल लैंग्वेजेस में भी रिलीज हो जाएगी। 10 तारीख को दूसरी फिल्म भी हॉलीवुड से ही है, Scream 6, जो हॉरर फिल्म सीरीज स्क्रीम का सिक्स्थ पार्ट है। अगर मेरे यहाँ ये फिल्म लगती है तो मैं रिव्यू आपके लिए जरूर लाऊंगा। 10 तारीख को ही Netflix पर एक इंडियन सीरीज रिलीज होने जा रही है, जो अपेरेंटली एक crime drama series and film Ray Donovan का ऑफिशियल एडेप्टेशन है, Rana naidu, जिसमें साउथ के एक्टर्स तो है लेकिन शो हिंदी में है भाई साहब, and I like it. South के एक्टर्स के ओरिजिनल हिंदी एक्सेंट के साथ ये सीरीज आपको देखने को मिलेगी। अब बात सेवनटीन्थ मार्च की, जिसमें 4 Movies रिलीज होने वाली है और चारों की चारों तगड़ी फिल्म्स है। शज़ैम का पार्ट 2, जिसका पार्ट 1 मुझे बहुत पसंद आया था और मूवी भी काफी अच्छी चली थी। Kabzaa, जो कन्नड़ा इंडस्ट्री से है और इसकी भी हाइप लगभग केजीएफ की तरह ही है। Zwigato, जो कपिल शर्मा की मूवी है एंड यहाँ इस फिल्म में वो अपने ही अपोजिट अवतार में दिखने वाले हैं, मतलब कॉमेडी नहीं सीरियस रोल में। एंड मैं इस फिल्म को देखने के लिए बहुत वेट कर रहा हूं। एंड 17 मार्च की लास्ट मूवी है मिसेस चैटर्जी वर्सेस नॉर्वे। भाई साहब क्या ट्रेलर और क्या परफॉर्मेंस थी रानी मुखर्जी की इस ट्रेलर में, ऐसा एकदम दिल को छूने वाला परफॉर्मेंस और कॉन्सेप्ट भी यूनिक है, सो इसे देखना तो बनता है। अब बात 24 मार्च की, जिसमें दो Movies रिलीज होने जा रही है। पहला है जॉन विक का फोर्थ पार्ट, बट मेरे को गाली मत मारना क्योंकि मैंने इसका एक भी पार्ट नहीं देखा है। शायद मूवी रिलीज होने से पहले मैं इसके पहले के तीनों पार्ट देख लूं। और दूसरी मूवी है भीड़, स्टारिंग राजकुमार राव और भूमि पेडनेकर, बट इसका अब तक कोई ट्रेलर नहीं आया है, सो चांसेस काफी हाई है कि इसकी डेट पोस्टपोन हो जाए। अब बात 30 तारीख की। अगेन इस दिन दो बड़ी रिलीजेस है। एक है अजय देवगन की Bholaa, जो ऑफिशियल एडाप्टेशन है कैथी का, पर बोला जा रहा है कि इसमें काफी सारे चेंजेस किए गए हैं। और दूसरी फिल्म है अगेन कन्नड़ा इंडस्ट्री से दसरा, जिसका टीजर काफी अच्छा था एंड I hope की मूवी भी काफी अच्छी निकले। टोटल 16 Movies और सीरीज, और बीच में कुछ एक ट्रेलर्स भी आएंगे, तो पकड़ के चलो कि इस महीने में मेरे चैनल पर ऑलमोस्ट 20-21 वीडियोस तो पक्के हैं, जिनमें से कुछ एक में स्पॉन्सर्स भी होंगे। बाकी मुझे बताओ कि इनमें से किसके लिए आप सबसे ज्यादा वेट कर रहे हो। मिलता है अगले वीडियो में, बाय।